तो दोस्तों, आज रूस से एक बहुत ही बड़ी और महत्वपूर्ण खबर निकल के सामने आ रही है और भारत ने रूस के एक बड़े क्षेत्र के अंतर्गत मदद करने पर कोई भी जवाब नहीं दिया है, जिसके कारण से हमारा दोस्त रूस अब दूसरे देशों से मदद की गुहार लगा रहा है। दरअसल आप सभी को पता है कि 2022 से भारत और रूस के बीच में जो व्यापार है वो काफी ज्यादा तीव्रगामी गति से आगे बढ़ा है, जिसके कारण से रूस हमारा चौथा सबसे बड़ा व्यापार साझेदार देश बन चुका है और भारत और रूस के बीच में दो लाख पचास हजार करोड़ के आसपास का व्यापार होता है। अब आप सभी जानते हो कि भारतीय वायुसेना में इस समय फाइटर जेटों की काफी ज्यादा कमी है और वायुसेना के चीफ ने कहा था कि हमें 4.5 जनरेशन और पांचवी पीढ़ी के फाइटर जेटों की तत्काल आवश्यकता है। अब आप सभी को पता है कि आज से लगभग एक हफ्ते पहले भारत की आवश्यकता को पूरा करने के लिए रूस ने अपने पांचवी पीढ़ी के दो stealth fighter jet S U seventy five और एस यू फिफ्टी सेवन को भारत के एरो इंडिया 2023 में भेजा था और रूस का कहना था कि इन फाइटर जेटों को हम भारत की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए भारत को ऑफर कर रहे हैं। साथ में इन फाइटर जेटों को हम भारत के साथ मिलकर भारत के मेक इन इंडिया कार्यक्रम के तहत तकनीकी हस्तांतरण के साथ भारत में ही बनाएंगे। जिस प्रकार का सौदा सुखोई थर्टी एम के आई को लेकर भारत और रूस के बीच में हुआ था, पर आप सभी को पता है कि भारत खुद के अपने पांचवी पीढ़ी के फाइटर जेट को बना रहा है, जिसके कारण से रूस के इस प्रस्ताव के ऊपर भारत और रूस के बीच में अभी फिलहाल में केवल बातचीत ही हुई है, कोई फैसला भारत की तरफ से नहीं किया गया, जिसके कारण से रूस को मजबूरी में अपने S U seventy five Checkmate project को लेकर गल्फ देशों की ओर सहायता के लिए कदम बढ़ाना पड़ा है। और स्क्रीन के ऊपर आप सभी आर्टिकल भी देख सकते हो कि अब रशिया भारत के बाद गल्फ कंट्रीज की तरफ जा रहा है ताकि उसके S U seventy five Checkmate fighter jet को गल्फ कंट्रीज फंडिंग करें और गल्फ कंट्रीज और रूस मिलकर उनके लिए S U seventy five Checkmate fighter jet को बनाकर तैयार करें, जिससे रूस का यह जो पांचवी पीढ़ी का फाइटर जेट है वो जल्दी से जल्दी बनकर तैयार हो जाए। पर आप सभी के इस टॉपिक के अंदर क्या राय है और क्या भारत को रूस के साथ पांचवी पीढ़ी का फाइटर जेट मिलकर बनाना चाहिए, हाँ या फिर ना? कमेंट बॉक्स में फिर अवश्य दीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।